जो व्यक्ति अपने मन में राग, द्वेष, भय आदि को स्थान देता है, वह वैसा ही बन जाता है। श्रेष्ठ पुरुष को चाहिए कि वे अपने मन का राग, द्वेष त्याग दें, केवल भगवान चिंतन करें। इन 24 गुरुओं का वर्णन करने के बाद भगवान दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैंने अपने शरीर से ये शिक्षा ग्रहण की है कि लोग हमेशा अपने शरीर को अच्छा बनाने के लिए, उसका भरण पोषण करने के लिए अत्यंत कष्ट उठाता है। अंत में जब वह मर जाता है तो अपने कर्मानुसार दूसरे शरीर में प्रवेश करता है। जिन स्त्री पुत्र आदि के लिए उसने अपने जीवन काल में अनेक कष्ट भोगे थे, वे उसकी मृत देह को भी जलाकर नष्ट कर देता है। श्री गुरुदेवाय नमः। मेरे चैनल के सभी श्रोताओं का स्वागत है। गुरुदेव महाराज की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे। तो प्रिय श्रोताओं, आइए शुरू करते हैं गुरु दत्तात्रेय जी के 24 गुरुओं की कथा। बहुत ही सुंदर और बहुत ही रमणीक कथा है। भगवान दत्तात्रेय जी के तीन सिर थे, छह हाथ थे। वे अपने ऊपर के दो हाथों में शंख और चक्र, बीच के दो हाथों में त्रिशूल और डमरू तथा जो हाथ नीचे थे उन हाथों में माला और कमंडल धारण करते थे। पुराणों में ऐसा बताया जाता है कि भगवान दत्तात्रेय जी ने भक्तराज प्रहलाद को अपना उपदेश दिया था। उस समय उन्होंने अजगर मुनि के वेश में उन्हें अपना उपदेश दिया। दत्तात्रेय जी के महान शिष्यों में सहस्त्र अर्जुन, यदुराज तथा श्री कृष्ण जी का नाम भी आता है। तथा कलयुग में उन्होंने नाथपंथ के मुख्य नौ नाथों को स्वयं दीक्षा दी थी, इसीलिए उन्हें आदि गुरु भी कहा जाता है। भगवान दत्तात्रेय जी ज्ञान को प्राप्त करने के लिए हमेशा ललायत रहते थे, इसीलिए उन्होंने अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए 24 गुरु धारण किए। ये 24 गुरु ऐसे गुरु हैं जो आज के समय में भी हमें प्रत्यक्ष रूप से दर्शन देते हैं। एक बार गुरु दत्तात्रेय जी के शिष्य ने गुरु दत्तात्रेय जी से पूछा, हे गुरुदेव, कि सब प्राणी इस संसार में काम, क्रोध, लोभ जैसे दवानल में जल रहे हैं, परंतु हे गुरुदेव, आप गंगा जी की तरह शांत रहते हैं, इसका क्या रहस्य है? तब गुरु दत्तात्रेय जी ने इसका वर्णन करते हुए अपने 24 गुरुओं के बारे में बताया था। गुरु दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैं पहला गुरु पृथ्वी को मानता हूं। जिस प्रकार पृथ्वी अपने ऊपर सभी जीव जंतुओं, दानवों और मानवों को ग्रहण करते हुए भी किसी से कोई शिकायत नहीं करती और विचलित नहीं होती, उसी प्रकार श्रेष्ठ मनुष्य को भी चाहिए कि जीवन में जितने भी सुख और दुख आए उन्हें बिना किसी शिकायत के ही सहन कर जाएं। सिर्फ एक परमात्मा और अपने आराध्य देव में ही अपनी भक्ति बनाए रखें। भगवान दत्तात्रेय जी अपना दूसरा गुरु वायु को मानते हैं। दत्तात्रेय जी कहते हैं, जिस प्रकार वायु अलग अलग सुगंधों में प्रचलित होकर भी सदा ही गंध रहित रहती है, उसी प्रकार मनुष्य को भी समाज में रहते हुए हर अच्छे बुरे इंसान के बीच में निष्पाप और निष्काम बनाए रखना चाहिए। जिस तरह अगर वायु गंदे स्थान से गुजरे तो दुर्गंध आती है और अच्छे स्थान से गुजरे तो खुशबू आती है, लेकिन जैसे ही उस स्थान की सीमा खत्म हो जाती है, वायु फिर से बिना किसी गंध के हो जाती है। तो मनुष्य का स्वभाव भी वैसा ही होना चाहिए। तीसरा गुरु दत्तात्रेय जी आकाश को मानते हैं। जिस प्रकार आकाश सर्वव्यापक होते हुए भी सबके रंगों से रहित है, उसी प्रकार आत्मा भी देह आदि पदार्थों के संग रहते हुए भी तथा मर्यादित क्षणभंगुरता आदि धर्मों से अलग है। दत्तात्रेय जी चौथा गुरु जल को मानते हैं। जिस प्रकार जल हमेशा चंचल, मधुर और दूसरों को पवित्र करने वाला होता है, उसी प्रकार अच्छे मनुष्य को भी मानवता के लिए राग द्वेष रहित हो जाना चाहिए और मधुरभाषी होना चाहिए। दत्तात्रेय जी पांचवा गुरु अग्नि को मानते हैं। जिस प्रकार अग्नि तेजस्वी, पराजित उदर आदि स्थानों में प्रकट रूप से रहने वाली, सर्वभक्षणी तथा किसी का भी दोष ग्रहण न करने वाली होती है, उसी प्रकार श्रेष्ठ पुरुष को भी चाहिए कि वे अपने स्थान पर गुप्त या प्रकट रूप से व्यवहार करता रहे और जन कल्याण के लिए हमेशा तत्पर रहे। छठे गुरु चंद्रमा। जिस प्रकार चंद्रमा छोटा या बड़ा दिखाई देता रहता है, लेकिन असलियत में वो छोटा बड़ा नहीं होता, वो हमेशा एक जैसा ही रहता है। उसी प्रकार ये आत्मा भी अजर और अमर है। भले ही मनुष्य शरीर या किसी जीव जंतु का शरीर नष्ट हो जाता है, लेकिन ये आत्मा अविनाशी है। सातवें गुरु सूर्य। सूर्य जिस प्रकार आठ महीने तक पानी को सोखकर वर्षा ऋतु में निरअभिमान भाव से पृथ्वी को लौटा देता है, उसी प्रकार योगी पुरुष को चाहिए कि वह समय अनुसार इंद्रियों द्वारा विषयों को ग्रहण करके किसी भी समय यदि कोई याचक उसकी मांग करे तो उसे दान दे देना चाहिए, परंतु उसने किस वस्तु का ग्रहण किया अथवा किसी वस्तु का दान दिया, इसका अभिमान नहीं करना चाहिए। इसके अतिरिक्त सूर्य जिस प्रकार एक होते हुए भी विभिन्न वस्तुओं में प्रतिबिंब होने के कारण अनेक रूपों में दिखाई देता है, उसी प्रकार आत्मा एक ही है। वह देह आदि उपाधियों के कारण अनेक रूपों में परिलक्षित होती रहती है। आठवें गुरु हैं कबूतर। किसी वृक्ष पर एक कबूतर तथा कबूतरी रहते थे। उन दोनों में परस्पर अत्यंत प्रेम था। एक समय पर कबूतरी ने बच्चों को जन्म दिया। कबूतर तथा कबूतरी दोनों ही उन बच्चों को अधिक प्रेम करने लगे। एक दिन कबूतर और कबूतरी दोनों ही दाना पानी लेने के लिए गए हुए थे। तभी एक शिकारी ने आकर अपना जाल बिछाया और उन बच्चों को फंसा लिया।
उसी समय कबूतर और कबूतरी भी दाना पानी लेकर लौट आए। जब कबूतरी ने देखा कि शिकारी ने उसके बच्चे को अपने जाल में फंसा लिया है तो वह स्वयं भी शोक के कारण तड़पने लगी और शिकारी के जाल में जा गिरी। अपने बच्चों और पत्नी को तड़पते हुए देखकर कबूतर भी उनके साथ ही जाल में जा गिरा। इस प्रकार एक दूसरे के मोह के कारण पूरा कुटुंब शिकारी के जाल में जा फंसा और नष्ट हो गया। इसी प्रकार संसारी मनुष्य भी अपने परिवार, रिश्तेदारों आदि के कारण भांति भांति के दुख प्राप्त करते हैं और अपने जीवन को नष्ट कर लेते हैं। ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वे अपने परिवार के दुख का कारण समझकर उनके मोह में ना फंसें और उस कारण को सावधानी पूर्वक समझकर उस कारण को हटाने की कोशिश करें, ना कि तड़प तड़प कर उस कारण में फंसें। अगला गुरु है अजगर। अजगर जिस प्रकार अपनी आजीविका के लिए अत्यंत प्रयत्न नहीं करता और प्रारब्ध के योग से जो उसे मिल जाता है उसी को खाकर संतुष्ट रहता है, इसी प्रकार श्रेष्ठ पुरुष को भी चाहिए कि वे आत्मचिंतन में लवलीन रहे और प्रारब्ध के योग से आजीविका के रूप में जो कुछ मिल जाए उसी से संतुष्ट रहें। गुरु दत्तात्रेय जी दसवें गुरु समुद्र को मानते हैं। समुद्र जिस प्रकार बाहर से प्रसन्न व शांत दिखाई देता है, परंतु भीतर से गंभीर, अनंत तथा अक्षोभ्य होता है। साथ ही वर्षा ऋतु में कम पानी मिलने के कारण सूख जाता है। उसी प्रकार ज्ञानी पुरुष को भी ऊपर से प्रसन्न तथा भीतर से गंभीर रहना चाहिए। विषय भोग आदि की अधिक प्राप्ति के समय ना तो उसे अत्यधिक आनंदित होना चाहिए और ना इन सबके मिलने पर उसे शोक ही करना चाहिए। उसे ईश्वर परायण रहना चाहिए। अगले गुरु हैं फतिंगा। फतिंगा उड़ते उड़ते हुए दीपक की ज्योति के पास आ जाता है और मोहित होता है और उसी दीपक की अग्नि में पड़कर मर जाता है। ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वे आकर्षण में ना पड़ें, चाहे कितनी भी सुंदर स्त्री हो, कितना भी सुंदर पुरुष हो या कितने भी सुंदर कोई वस्तु हो, उसके आकर्षण में नहीं आना चाहिए, क्योंकि पतंगे की तरह सुंदरता भी मनुष्य को अपनी ओर खींचती है और मनुष्य का वहां अंत संभव है। अगले गुरु हैं भंवरा। अक्सर देखा गया है कि भंवरा गंध का लोभी होता है, अतः वह कमल के भीतर बंद होकर कष्ट उठाता है। ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वह गंध का लोभ ना करें, नहीं तो उसे भी कष्ट का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन भंवरे में एक गुण है, जिस प्रकार भंवरा पुष्प को बिना किसी तरह का संकट पहुंचाए ही उसे रस निकाल लेता है और अपना निर्वाह करता है, उसी प्रकार साधु पुरुष को भी चाहिए कि गृहस्थ को बिना कष्ट दिए हुए ही उनसे दान प्राप्त करके अपने जीवन का निर्वाह करना चाहिए। बारहवें गुरु दत्तात्रेय जी हाथी को मानते हैं।
जिस प्रकार हाथी हथनी के शरीर का स्पर्श करने के लिए गड्ढे में जा गिरता है और बंधन को प्राप्त होता है, उसी प्रकार मनुष्य को भी किसी ऐसी भौतिक वस्तु के स्पर्श के लिए नहीं पड़ना चाहिए, अन्यथा उनको भी किसी बंधन में फंसना पड़ सकता है। तो समझदार मनुष्य को ऐसे स्पर्श से बचना चाहिए। अगले गुरु हिरण। हिरण मीठे शब्दों पर लुब्ध होने के कारण बंधन में फंस जाता है। अतः ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वह किसी के मीठे शब्दों पर अमल न करें, क्योंकि शब्द भी बंधन का एक कारण हो सकता है। पंद्रहवें गुरु है मछली। मछली बांस की नोक पर लगी हुई स्वादिष्ट वस्तु का स्वाद लेने के लिए मछुआरे के जाल में फंस जाती है। इसी तरह ज्ञानी पुरुष को चाहिए कि वह स्वाद के लोभ में ना पड़े, नहीं तो उनका विनाश निश्चित है। सोलहवें गुरु हैं शहद इकट्ठा करने वाला। शहद इकट्ठा करने वाला व्यक्ति मधुमक्खियों द्वारा अत्यंत कष्ट उठाकर संचित किए हुए शहद का स्वयं भोगता है। इसी प्रकार योगी पुरुष को चाहिए कि वह गृहस्थ लोगों द्वारा तैयार किए हुए पदार्थों का स्वयं उपभोग करें। दूसरी बात यह है कि लोभी पुरुष द्वारा दान अथवा उपभोग न करके जो वस्तु बचाई जाती है उसका उपभोग दूसरे लोग ही करते हैं। अगला गुरु पिंगला। विदेहनगर की रहने वाली पिंगला नामक वेश्या एक दिन वस्त्राभूषण, श्रृंगार आदि से सुसज्जित होकर किसी धनी पुरुष के आगमन की आशा में आधी रात तक घर के दरवाजे पर बैठी रही, परंतु कोई भी पुरुष नहीं आया। तब वह आशा छोड़कर अपने घर के भीतर चली गई और शैया पर जाकर सो गई। उस रात उसे खूब गहरी नींद आई। इसी प्रकार जो व्यक्ति थोड़े समय में होने वाले सुख की इच्छा को छोड़कर हमेशा सुखी रहते हैं, वो परम धाम को जाते हैं। अगले गुरु हैं गिद्ध। एक गिद्ध कहीं से मांस का टुकड़ा लेकर आया। उसे देखकर आसपास के अनेक पक्षी उसे चोंच मारकर घायल करने लगे। ये देखकर उसने मांस का टुकड़ा नीचे छोड़ दिया, जिसके कारण अन्य पक्षी उससे दूर हट गए और उस मांस के टुकड़े के पीछे भाग गए। मनुष्य को भी चाहिए जो वस्तु आपको कष्ट दे रही है उस वस्तु का त्याग कर देना चाहिए। अगला गुरु दत्तात्रेय जी बालक को मानते हैं। बालक को जिस प्रकार मान अपमान का ख्याल नहीं होता, साथ ही वह कुटुंब के भरण पोषण की चिंता भी नहीं करता और हमेशा वह अपने खेल कूद में व्यस्त रहता है। इसी प्रकार हर मनुष्य को चाहिए कि वो मान अपमान को छोड़कर और कुटुंब कबीले के भरण पोषण की चिंता को छोड़कर गुरुदेव के चरणों में अपना ध्यान लगाएं, क्योंकि वही चराचर जगत को चलाते हैं, वही सबका भरण पोषण करते हैं, वही सबका साथ देते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपसे हाथ जोड़कर एक प्रार्थना करना चाहता हूँ कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं सनातन का प्रचार कर सकूं। अगला गुरु दत्तात्रेय जी कुंवारी कन्या को मानते हैं। एक बार कुंवारी कन्या के माता-पिता घर के बाहर गए हुए थे। उसी समय उसे लज्जित करने वाले मेहमान घर में आ पहुंचे। कन्या ने उन मेहमानों को भोजन कराने के लिए तैयारी की और उसने अनाज कूटना प्रारंभ किया, परंतु अनाज कूटते समय उसके हाथ की चूड़ियां खनकने लगी। ये देखकर कन्या ने सोचा कि यदि मेहमान के कान में मेरी चूड़ियों का शब्द पड़ेगा तो वे पहचान जाएंगे कि इस घर में दरिद्रता है और भोजन का सामान पहले से बनाकर नहीं रखा हुआ है। इसलिए उस लड़की ने अपने हाथ की चूड़ियां उतार दी, सिर्फ दो दो चूड़ियां रखी। जब वो दोबारा अनाज कूटने लगी तो वो दोनों चूड़ियां आपस में फिर से टकराने लगी। तो उस लड़की ने एक एक चूड़ी और निकाल दी और एक एक चूड़ी ही हाथ में रखी। ज्ञानी पुरुष को ये समझ लेना चाहिए कि अनेक व्यक्तियों के साथ रहने पर बातचीत में ही समय व्यतीत हो जाता है। उससे ये शिक्षा मिलती है कि जिस प्रकार बहुत सारी चूड़ियां थी तो वो खनक रही थी, जब एक चूड़ी बची तो वो नहीं खनकी। इसी प्रकार मनुष्य को बहुत सारे लोगों के संबंध में या संपर्क में आने से बचना चाहिए। ज्ञानी पुरुष को ज्ञान ग्रहण करने के लिए हमेशा एकांत में रहना चाहिए। अगला गुरु बाण बनाने वाला। एक बाण बनाने वाला व्यक्ति बाण को सीधा करने में इतना व्यस्त था कि उसके बिल्कुल निकट से गाजे बाजे के साथ राजा की सवारी निकल गई, परंतु उसका उसे ज्ञान नहीं हुआ। इसी प्रकार योगी पुरुष को भी चाहिए कि वे आत्मचिंतन के समय मन को एकाग्र कर दें। अगला गुरु वो सर्प को मानते हैं। जिस प्रकार सर्प अकेला घूमता है और अपने लिए घर नहीं बनाता, बल्कि चूहे के घर में निवास करके सुखी रहता है, वह कभी एक स्थान पर पड़ा नहीं रहता। उसी प्रकार साधु पुरुष को भी एक स्थान पर घर बनाकर नहीं रहना चाहिए। उसे चाहे जहां जाकर बैठ जाना चाहिए और किसी पर अपने स्वभाव को प्रकट नहीं करना चाहिए, किसी की सहायता नहीं लेनी चाहिए और बहुत कम बोलना चाहिए। अगला गुरु मकड़ी। मकड़ी जिस प्रकार अपने मुंह में से सूत निकालकर जाल बुनती है और फिर स्वयं उसे निगल जाती है, उसी प्रकार परम परमेश्वर भी खुद ही सृष्टि की रचना करते हैं और खुद ही सृष्टि को निगल जाते हैं अथवा खत्म कर देते हैं। चौबीसवें और अंतिम गुरु तितली। जिस प्रकार तितली जिस फूल पर बैठती है उसका रंग वैसा ही प्रतीत होने लगता है, उसी प्रकार जो व्यक्ति अपने मन में राग, द्वेष, भय आदि को स्थान देता है वह वैसा ही बन जाता है। श्रेष्ठ पुरुष को चाहिए कि वे अपने मन का राग द्वेष त्याग दें, केवल भगवान चिंतन करें। इन 24 गुरुओं का वर्णन करने के बाद भगवान दत्तात्रेय जी कहते हैं कि मैंने अपने शरीर से ये शिक्षा ग्रहण की है कि लोग हमेशा अपने शरीर को अच्छा बनाने के लिए, उसका भरण पोषण करने के लिए अत्यंत कष्ट उठाता है। अंत में जब वह मर जाता है तो अपने कर्मानुसार दूसरे शरीर में प्रवेश करता है। जिन स्त्री पुत्र आदि के लिए उसने अपने जीवन काल में अनेक कष्ट भोगे थे, वे उसकी मृत देह को भी जलाकर नष्ट कर देता है।
श्रेष्ठ पुरुष को चाहिए कि वे मनुष्य शरीर पाकर अपने को विषय भोगों तथा स्त्री पुत्र आदि के मोह से बचाएं। विषय भोगों की प्राप्ति तो अन्य योनियों में भी होती रहेंगी, परंतु परमात्मा का साक्षात्कार केवल मनुष्य जन्म में ही हो सकता है। इसलिए हे मेरे श्रोताओं, अगर आपसे ज़्यादा ना बन सके तो दिन में, दिन के 24 घंटों में कम से कम 24 बार भगवान shree ram, भगवान नारायण अपने आराध्य देव का नाम लें। 24 घंटों में से 24 बार भी आप नाम नहीं ले सकते तो सुबह शाम दो टाइम जरूर अपने इष्ट का ध्यान करें। भगवान आपको सद्बुद्धि देंगे, भगवान आपको।